भक्ती मैं भजन सुनने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल भक्ती भजन सागर नई वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें नेलांजन समाभासं रविपुत्रं यमाग्रजं छाया मार्तंड संभुतं तम्नमामे शनैश्चरं तम्नमामे शनैश्चरं बोलिये नव ग्रहों के सर्ताज भगवान श्री शनीदेव माराज की भक्त जनों नव ग्रहों के सर्ताज भगवान श्री शनीदेव जी की वक्रत्रिष्टी की कथा आप सभी ने सुनी है पड़ी है वेद पुराणों में इनकी कथाएं वर्नित हैं परन्तु आज मैं आपको भगवान शनी देव की साड़े साती की वो पावन कथा सुनाने जा रहा हूँ जिसे सुनकर आपको ग्यात हो जाएगा कि क्या देव हों क्या दनुज क्या मानव क्या दानव और क्या स्वयम भगवान भी हों भगवान शनी देव की साड़े साती से कोई नहीं बच पाता है शनी की कथा बड़ी है महान साड़े साती से नहीं बच पाए स्वयम शिवजी भगवान स्वयम शिवजी भगवान शनी की कथा बड़ी है महान कथा कुछ इस प्रकार से है भगवान एक दिवस भगवान शिव के कैलाश पर श्री शनी देव का आगमन गुआ उन्होंने अपने गुरु भगवान शिव के चरणों की बंदना की और उनहीं के चरणों में बैठ गए भगवान शिवने उनके आने का प्रयोजन पूचा तो शनी देव ने कहा प्रभू आप तो जानते हैं के मेरी साड़े साती हर राशी पर अपना फल दिखाती है सो कल से मैं आपकी राशी पर आने वाला हूँ बस यही बताने के लिए मैं आपके चर्णों में उपस्थित हुआ था सुनकर भुले शंकर पाश्चर्य चकित रहे गए मैं तो हूँ भगवान है शनी क्या मुझ पर भी आओगे क्या अपनी साड़े साती का फल मुझ को दिखलाओगे बोले शनी जी सुनलो भगवन मैं तो सब पर आता हूँ देव दनुज हो रिशी मुनी हो सब को फल मैं दिखाता हूँ साड़े साती फल पाएगा चाहे स्वयम भगवान हो चाहे स्वयम भगवान शनी की कथा बड़ी है महान इस पर भगवान शिवने शनी देव से पूछा कि है शनी कल तुम कितनी देर के लिए मेरी राशी पर आऊगे इस पर शनी देव ने कहा प्रभू मैं कम से कम साड़े साथ खड़ी और अधिक से अधिक साड़े साथ वर्षों तक हर राशी पर रहता हूँ परंतुज़ आप स्वयम भगवान है सो मैं साड़े साथ खड़ी के लिए कल आप पर अवश्य आऊंगा इतना कहकर श्री शनी देव अपने धाम को चले जाते हैं भोले नात उनके जाने के बाद सोचते हैं कि कैसे शनी की साड़े साथी से बचा जाए और सोचते सोचते उन्हें क्या उपाए सुझा आईए सुनाता हूँ कल शनी के आने से पहले मृत्यू लोक चला जाऊंगा किसी उचित अस्थान पे जाके मैं तो कहीं छुप जाऊंगा शनी मुझे ना ही पाएंगे मुझे को ढूंड न पाएंगे साड़े साती का फल मुझे को कैसे वो दिख लाएंगे इतना सोच के निश्चित हो गए स्वयम भोले भगवान शनी की कथा बड़ी है महान अगले दिवस शिवजी प्रित्ती लोग में आ गए भगवान नगर नगर मंदिर मंदिर खेत खलिहान बाग बगीचे सब देख डाले परंत कोई उचित स्थान छिपने का ढूर नहीं पाए घूमते घूमते वनों में आ गए भक्तों कि तभी उनके सनमुख एक हाती आ गया अचानक उनके मन में विचार आ गया कि क्योना मैं आज सारा दिन हाती बन कर रहता हूँ इससे शनी मुझे पहचान भी नहीं पाएंगे और ढूड भी नहीं पाएंगे यह सोचकर भगवान शिव ने हाती का स्वरूप भरा और हातियों के जुन्ड में शामिल हो गए सारा दिन निकल गया भक्तों परंतु शनी देव नहीं आए सांज के समय भोले नात अपने स्वरूप में आए और शनी देव के धाम पहुँचे बोले शनी देखाना तुमने आज तुम मुझे ढूड नहीं पाए भगवन की योनी को चोड़ा गज की योनी आए हो यही तो साड़े साथी मेरी प्रभू समझ ना पाए हो शिव शंकर को सारी बात ही भगतों समझ में आई ती जान गए ये दुनिया साड़े साथी से बचने न पाई ती शनी देव को दिये संकर ने धेरों फिर वर्दां शनी की कथा बड़ी है महान तो देखा ना अपने भकतों के चाहे स्वयम भगवान भी क्यों न हो श्री शनी देव की साड़े साथी से कोई नहीं बच सकता क्योंकि स्वयम भगवान शिव नहीं तो उन्हें न्यायाधीश के पत पर बिठाया था और श्री शनी देव कर्म फल दाता होने के कारण भकतों को उनके जीवन में किये अच्छे बुरे कर्मों के अनुसार ही फल प्रदान करते हैं तो भकत जनू यदि आप भी शनी देव की कृपा पाना चाहते हैं तो शनी देव के खुण गाते जाईए और जीवन में सदा सदाचार अपनाते हुए अच्छे कर्म करते रहिए बुलिए भगवान शिरी शनी देव महराज की कर्म फलों के दाता शनी जी कर्मों का फल देते हैं अच्छे कर्म जो करता उनके कस्टों को हर लेते हैं लोहा तिल और तेल उड़द का हम तो भोग लगाएंगे चर्णों में हम जुक जाएंगे चंदन तिलक लगाएंगे परम दयालू परम कृपालू भगतों शनी भगवान शनी की कथा बड़ी है महान ब्रबोग्वाएंगे